Hello friends, technical class YouTube channel में आपको स्वागत है। Technical class यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। आज हम लोग फीटर ट्रेड का सेट डिस्कशन करेंगे। फीटर ट्रेड में आपको मेजिंग टूल का डिस्कशन करें, उससे पहले सेट वन का हम लोग डिस्कशन नहीं किए थे। सेट वन में आपको फायर और सेफ्टी से क्वेश्चन है। ऐसे फीटर ट्रेड में टोटल छः हज़ार क्वेश्चन है। फायर और सेफ्टी से टोटल आपको पचास क्वेश्चन है सेट वन में। फायर और सेफ्टी ऐसा नहीं है कि फीटर में ही पूछा जाता है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल, वेल्डर सभी ट्रेड पूछा जाए पूछा जाता है। फायर और सेफ्टी से हम लोग डिस्कशन करेंगे। ऐसे ही यह हम फीटर सेट में बनाए हैं, फीटर ट्रे, फीटर ट्रेड के सेट नंबर वन में किए हैं। ऐसे ही यह सभी ट्रेड में आते हैं। फीटर ट्रेड में चैप्टर को चैप्टर वाइज क्वेश्चन टोटल छः हज़ार है। हम लोग एक क्वेश्चन के सेट नंबर वन के बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आग बनती है। तो आग बनने के लिए या आग के निर्माण के लिए ईंधन, ज्वलन ताप और ऑक्सीजन का होना जरूरी है। ऑप्शन नंबर ए में है ईंधन, ताप और ऑक्सीजन का होना जरूरी है। दुनिया के कोई भी पदार्थ में आग लग सकता है, बशर्ते उसमें ज्वलन ताप, उसका ज्वलन ताप की प्राप्ति होना चाहिए। ज्वलन ताप क्या है? वह ताप जिस टेम्परेचर पर किसी भी पदार्थ में आग लगता है। जैसे कागज़ कम टेम्परेचर पर जलेगा और उससे भी कम टेम्परेचर पर आपको पेट्रोल जल जाएगा। तो दुनिया के सभी पदार्थ में आग लगते हैं, बशर्ते उसका टेम्परेचर अलग-अलग होना चाहिए। यानी कि वन का ए। टू नंबर जो क्वेश्चन है, आग को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो आग को ऐसे देखोगे तो चार वर्गों में बांटा गया है, class A, class B, class C, class D. या बोल सकते हैं carbonaceous fire, oil fire, gas fire और इलेक्ट्रिक फायर। उस, उसमें भी चार वर्गों में भी भाई यहाँ क्लासिफिकेशन ये भी ग्रेडिंग किया गया है तो चार में भी, और क्लासिफिकेशन किया भी है तो चार में, यानी कि टू का सी। क्वेश्चन नंबर तीन, आग लगने पर हमें क्या नहीं करना चाहिए? क्या नहीं करना चाहिए? ऑप्शन को पढ़िएगा, ये तुरंत फायर ब्रिगेड को सूचित करें, ये तो करना चाहिए। ऑक्सीजन प्रवाह रोक दे, यह भी करना चाहिए। उपयुक्त अग्निशामन का प्रयोग करें, यह भी करना चाहिए। आग लगने के कारण का पता न लगाएं, यह नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चार, कार्बोनेशियम फायर लकड़ी की आग को कहते हैं, इसे बुझाने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? तो कार्बोनेशियम फायर यानी कि ठोस पदार्थों में लगे आग को कार्बोनेशियम फायर कहते हैं, लकड़ी वगैरह लगे आग कार्बोनेशियम फायर करते हैं। और आपको सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग बुझाने के लिए करते हैं। एंड अर्थात चार का ए आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, लकड़ी में लगी आग को क्या कहते हैं? <coughs> तो लकड़ी में लगी आग को क्लास ए के अंतर्गत बांटा गया है।
लकड़ी में लगी आग को क्लास ए के अंतर्गत बांटा गया, यानी फाइव का ए होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन कर रहा है, तेलीय आग को कहते हैं, इसे बुझाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तेलीय आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तब फोम फायर एक्सटिंग्विशर का। फोम एक प्रकार का झाग जैसा उत्पन्न होता है जो तेलीय पदार्थ के ऊपर जाके जम जाता है और ऑक्सीजन के प्रवाह को रोक देता है, जिसके कारण वह आग बुझ जाता है। तेलीय पदार्थ को किस श्रेणी में रखा गया है? तो तेलीय पदार्थ को क्लास बी के अंतर्गत रखा है। याद रखिएगा, क्लास ए में लकड़ी वगैरह कार्बोनेशियम फायर और वाइल जो फायर होते हैं वह क्लास <coughs> बी के अंतर्गत रखे गए हैं। Question number eight, foam fire extinguisher का प्रतीक चिन्ह क्या होता है? तो फोम फायर एक्सटिंग्विशर का प्रतीक चिन्ह भूरे रंग का हाथ का चिन्ह होता है, यानी फोम फायर जो होते हैं उस पर निशान बने होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, <coughs> बिजली की आग को बिजली द्वारा लगी आग को कहते हैं, इसे बुझाने के लिए, यानी बिजली द्वारा लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो मैं बता दूं आपको, हैलोजन एक्सटिंग्विशर सीटीसी का प्रयोग करते हैं। कार्बन टेट्राक्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड को हैलोजन एक्सटिंग्विशर कहते हैं, यानी कि नाइन का डी होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, बिजली की आग को किस श्रेणी में रखते हैं? तो बिजली की आग को आपको क्लास डी के अंतर्गत रखा जाता है। फिर से मैं आपको जिक्र कर दूं, class A carbonaceous fire, class B gas fire, class C, class C आपको तेलीय पद नहीं, class A carbonaceous fire, class B तेलीय पदार्थ में लगे आग को कहते हैं, क्लास सी गैस में लगे आग को कहते हैं और क्लास डी बिजली की लगे आग को कहते हैं। ठीक है, यानी कि दस का डी होगा। Eleven, soda acid fire extinguisher का प्रतीक चिन्ह <coughs> होता है, क्या होता है? तो पीले रंग का हाथ का चिन्ह होता है, इलेवन का सी। गैस की आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो गैस की आग को बुझाने के लिए ड्राई पाउडर का यूज किया जाता है, ट्वेल्व का सी होगा। गैस में लगी आग को किस श्रेणी में रखा गया है? तो गैस में लगी आग को क्लास सी में रखा गया है। ए कार्बोनेशियम फायर, बी तेलीय पदार्थ फायर, सी गैसीय पदार्थ फायर और डी इलेक्ट्रिक फायर। सीटीसी का पूरा नाम क्या है? तो कार्बन टेट्राक्लोराइड, यानी फोर्टीन का ए होगा।
फोर्टीन के बाद फिफ्टीन में चलते हैं। आग लगने पर क्या करना चाहिए? ऑप्शन को पढ़िए, तुरंत फायर ब्रिगेड को सूचित करें, सही है। ऑक्सीजन प्रवाह रोक दी, ये भी सही है। उपयुक्त अग्निशामन का प्रयोग करें, ये भी सही है। डी उपरोक्त सभी सभी सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, चेतावनी चिन्ह की आकृति होती है। चेतावनी चिन्ह की आकृति होती है तो आपको गोलाकार नहीं, आगे पढ़ते हैं, वर्गाकार नहीं, आगे पढ़ते हैं, त्रिभुजाकार होता है। सिक्सटीन का सी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किसी सुरक्षा चिन्ह का आकार गोल रंग, गोल रंग नीला और चिन्ह सफ़ेद रंग का होता है, वह होता है। तो सेवनटीन का मैं बता, चेतावनी चिन्ह नहीं होता है, सूचना चिन्ह नहीं, आदेशात्मक चिन्ह होता है। सेवनटीन का सी होगा। एटीन, किसी सुरक्षा चिन्ह का त्रिभुजाकार आकार होता है तथा बॉर्डर का रंग व संकेत काले रंग के होते हैं, चेतावनी चिन्ह का होता है, यानी कि एटीन का डी। नाइनटीन, आदेशात्मक चिन्ह किस आकृति के अंदर बने होते हैं? तो आदेशात्मक चिन्ह आपको वृत्ताकार आकृति के बने होते हैं। निषेधात्मक चिन्ह किस आकृति के अंदर बने होते हैं? तो निषेधात्मक चिन्ह आपको वृत्त क्रॉस क्रॉसवार होता है। निषेधात्मक जैसे धूम्रपान निषेध है तो राउंड बना के क्रॉस किया हुआ रहता है, तो वह क्या होगा? ट्वेंटी का बी। ट्वेंटी वन, नीचे दिखाया गया चित्र किस चेतावनी को प्रकट करता है? ट्वेंटी वन, तो आपको ओवरहेड लोड नहीं, इलेक्ट्रिक शॉक नहीं, आग का खतरा नहीं, लेजर बीम रेडिएशन को इंडिकेट कर रहा है। यह जो फिगर है लेजर बीम रेडिएशन को इंडिकेट कर रहा है। ट्वेंटी वन का डी होगा। ट्वेंटी टू, यह किसका चिन्ह है? ट्वेंटी टू, यह किसका चिन्ह है? सूचनात्मक चिन्ह, ये मेडिकल सूचित करता है, <coughs> यानी कि आपको मेडिकल यहाँ पर है, यह सूचना प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न चिन्ह किसका परिचायक है? <coughs> तो लेजर बीम, लेजर बीम, उसके बाद आगे पढ़ते हैं आयनीकरण विकिरण का जोखिम, हाँ यही होगा ट्वेंटी थ्री का बी, आयनीकरण विकिरण का जोखिम होगा। अब set number sorry twenty four, question number twenty four पढ़ेंगे। ट्वेंटी फोर में क्या कह रहा है आपको, एक ज्वलित विद्युत तार के लिए निम्न में से कौन सा अग्निशामक उचित होता है? तार कह रहा है, और मैं पहले ही बताया हूँ आपको कि वायर से रिलेटिव, इलेक्ट्रिक से रिलेटिव सीटीसी का प्रयोग करते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड का यूज करते हैं। तो ट्वेंटी फोर का क्या होगा? सी होगा।
ट्वेंटी फाइव, फायर ब्रिगेड द्वारा कौन सा पाइप प्रयोग किया जाता है? तो कैनवास पाइप प्रयोग किया जाता है। ट्वेंटी फाइव का ए होगा। ट्वेंटी सिक्स, सूचनात्मक चिन्ह का परिदृश्य रंग होता है। सूचनात्मक चिन्ह का जो परिदृश्य रंग होता है वह सी होता है, हरा होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से सुरक्षा का कौन सा प्रकार व्यावसायिक सुरक्षा नहीं है? तो <coughs> ऑप्शन पर ये मशीन सुरक्षा, शरीर सुरक्षा, कार सुरक्षा नहीं, सड़क सुरक्षा व्यावसायिक सुरक्षा नहीं है। ट्वेंटी सेवन का डी होगा। ट्वेंटी एट, घावों को भरने के लिए प्राथमिक उपचार के डिब्बे में ट्यूब होनी चाहिए। ए में है सोमरा सोम Soframycin, penicillin, Betadine, Fair and Lovely. Twenty eight Betadine होना चाहिए। ट्वेंटी नाइन, सोडा एसिड अग्निशामक किस आग का प्रयोग प्रयोग किया जाता है? तो आपको बता दूं <coughs> लकड़ी की आग में आपको सोडा एक्सटिंग्विशर का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद थर्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है शुष्क रसायन वाले अग्निशामक कहाँ प्रयोग करते हैं? शुष्क रसायन वाले अग्निशामक कहाँ प्रयोग करते हैं? तो विद्युत आग में प्रयोग करते हैं, यानी कि थर्टी का ए होगा। Thirty one, foam foam type अग्निशामक में कौन से रसायन प्रयोग करते हैं? तो आपको N A two C O three plus A L S O four यानी कि ए का प्रयोग करते हैं। थर्टी टू, निम्न में से कौन सा कारण दुर्घटना का कारण नहीं है? ऑप्शन को पढ़िएगा। खतरे के प्रति असावधानी, लापरवाही, सुरक्षा का आदर करना। सुरक्षा का आदर करना है, अगर यह सुरक्षा का आदर करेंगे तो आपको क्या होगा? निम्न में से कौन सा कारण दुर्घटना का कारण नहीं है? ये दुर्घटना का कारण आपको नहीं है। थर्टी टू का सी। सांस संबंधी सुरक्षा के लिए प्रयोग करते हैं। सांस से संबंधित सुरक्षा के लिए प्रयोग करते हैं filter reciprocators. Question number thirty four, hammer प्रयोग करते समय नज़र किस पर रखना चाहिए? तो हैमर प्रयोग करते समय जॉब पर नज़र रखना चाहिए, <coughs> बी होगा। थर्टी फाइव, यदि कार स्तर पर बिजली जाने से अंधेरा हो जाए तो क्या करना चाहिए? थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में ऑप्शन है भगदड़ मचाएं, वैकल्पिक रोशनी का प्रबंध करें, बाहर निकलना हो तो सीढ़ियों का प्रयोग करें, उपरोक्त सभी होगा। थर्टी फाइव का डी।
थर्टी सिक्स, वर्कशॉप में आग लगने पर क्या करना चाहिए? चुपचाप देखें, तुरंत बाहर निकलने का प्रयत्न करें, बिजली का मेन स्विच तुरंत बंद करें, फायर ब्रिगेड को तुरंत सूचित करें। तो आपको थर्टी सिक्स में होगा सी, बिजली का मेन स्विच तुरंत बंद करें। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है, निम्न में से कौन सी युक्ति सुरक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए प्रयोग की जाती है? क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी युक्ति सुरक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो प्रचार वाक्यों का लिखना, थर्टी सेवन का बी होगा। थर्टी एट, निम्न में से कौन औद्योगिक खतरे एवं दुर्घटना के कारण बनते हैं? थर्टी एट, तो ए में है शोर और कंपन, खराब लाइट और खराब वायु का आवागमन, उष्मा तथा आर्द्रता, उपरोक्त सभी, सभी होगा। थर्टी एट का डी होगा। Thirty nine, class A type अग्नि के, अग्नि के लिए ईंधन होता है। क्लास ए के लिए तो काष्ठ, कपड़ा, कागज, काष्ठ, कपड़ा, कागज, यानी कि सी होगा। ठोस पदार्थों में लगे आग को क्लास ए के अंतर्गत रखा है। काष्ठ भी है, कपड़ा भी है, कागज भी है, लकड़ी है, <coughs> ये सब ए में आता है। फोर्टी, शरीर की सुरक्षा के लिए प्रयोग किया जाता है, सभी होगा, उपरोक्त सभी, ग्लोव्स, एप्रॉन, ओवरऑल सभी होगा, उपरोक्त सभी डी, फोर्टीन का डी। आँख की सुरक्षा के लिए प्रयोग करते हैं, आँख की सुरक्षा के लिए भी सभी का गॉगल्स, ग्लास, फेस स्लाइडर्स, उपरोक्त सभी, सभी होगा। सांप द्वारा काटने पर प्रथम चिकित्सा क्या करना चाहिए? घाव पर कपड़ा बांध तथा खून बाहर आने देने के लिए घाव को काटना चाहिए, यानी कि जहाँ पर सांप काट दे वहाँ पर और चीरा लगा दो कि ब्लड निकल जाए, और उसके ऊपर कपड़ा से बहुत टाइट बांध देना चाहिए ताकि ब्लड का सर्कुलेशन पूरे शरीर में न हो सके, मतलब इस तरफ ना हो सके। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, कृत्रिम श्वास क्रिया की सरलतम विधि क्या है? कृत्रिम सांस क्रिया की सरलतम विधि क्या है? क्वेश्चन नंबर हाँ फोर्टी, चौवालीस, तो वह मुंह से मुंह में श्वास देना, यानी सी होगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, लाल रंग का बॉर्डर तथा <coughs> लाल रंग की क्रॉस पट्टी किस प्रकार के सुरक्षा संकेत में बनाई जाती है? तो फोर्टी फाइव के निषेधात्मक होगा ए। फोर्टी सिक्स, विद्युत झटके के पश्चात कृत्रिम श्वास क्रिया के निम्न में किस विधि में रोग रोगी को छाती के बल जमीन पर लिटाया जाता है? <coughs> तो सैफर विधि द्वारा। निम्न में से किन चिन्हों में की बॉर्डर एवं बीच में बना क्रॉस लाल रंग का होता है? तो निषेधात्मक चिन्ह होगा ए होता है। उसके बाद फोर्टी एट, वर्ग डी, वर्ग डी में लगी आग किसके किस श्रेणी में आता है? तो विद्युत द्वारा लगी आग को डी के अंतर्गत रखें, विद्युत द्वारा लगी आग को डी के अंतर्गत रखते हैं। वर्ग बी में किस श्रेणी के लगे आग को रखते हैं? तो तेलीय पदार्थ में लगे आग को, तरल पदार्थ में लगे आग को बी में रखते हैं। ग्राइंडिंग करते समय हमेशा व्हील के साइड में खड़े हों, यानी कि व्हील के साइड में खड़े हो, सामने खड़े नहीं होना चाहिए। यह आपका set number one fitter trade का सेट नंबर वन फायर और सेफ्टी से क्वेश्चन था। ऐसा नहीं फायर सेफ्टी सब ट्रेड में क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन हम लोग फीटर में बनाए हैं। फीटर में टोटल छः हज़ार एम सी क्यू क्वेश्चन है और छः हज़ार एम सी क्यू क्वेश्चन का हम लोग डिस्कशन चैप्टर वाइज चैप्टर चलेंगे। अभी हम लोग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का कर रहे हैं। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में छः सेट तक आपको हो गया है, ठीक है। यह सेट आप लोग क्या अगर पीडीएफ के रूप में चाहिए तो कमेंट बॉक्स पर आप अपना व्हाट्सएप नंबर सेंड करें, आपको आपको यह पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करवाया जाएगा। आप लोग कुछ लोग हैं जो पीडीएफ को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन घंटी को बजाइए। Okay, bye bye.